नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम अपडेट देने वाले हैं आपको जूनियर अकाउंटेंट भर्ती 2023 writ petition मामले की। जी हां दोस्तों, जूनियर अकाउंटेंट 2023 भर्ती प्रक्रिया को लेकर के कोर्ट में जो याचिका लगी है उसमें क्या अपडेट है, जो याचिकाकर्ता हमारे माध्यम से जुड़े हैं इस केस में, उनको अपडेट को लेकर के काफ़ी उत्सुकता है, क्योंकि एग्ज़ाम आपका 11 फरवरी को है और आज 31 जनवरी हो चुकी है। अब मात्र 9 दिन का समय रहा है, 10वें दिन तो आपका जो है वो एग्ज़ाम ही है। तो इस स्थिति में कोर्ट की तरफ से क्या रुख किया गया है, कब तक आपका फैसला आ जाएगा, आपके admit card जारी होंगे कि नहीं होंगे, हो सकता है इस वीक में या नेक्स्ट वीक में जो है आपके admit card जारी हो जाएं। तो क्या आपके admit card जारी हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे जिन्होंने याचिका लगाई है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि जिन अभ्यर्थियों ने हमारे माध्यम से पिटीशन लगाई है उन सब की पिटीशन ऑनलाइन अवेलेबल है, वो केस स्टेटस में जाकर के खुद से चेक कर सकते हैं। जिनको चेक करना नहीं आता है वो हमारे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं कि कैसे केस स्टेटस में अपना नाम चेक कर सकते हैं। बार बार आप मैसेज और कॉल करने की जहमत ना उठाएं, आप खुद से अपने केस के बारे में जानकारी कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात आती है कि अब एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, समय काफ़ी दी, कम दिया है, पंद्रह गुना भी कैंडिडेट्स बोर्ड ने नहीं लिए हैं। और न्यूज़ में भी आपने देखा होगा कि आज की जो खबर है कि बोर्ड ने मनमानी की है और जो जनरल कैटेगरी में लगभग जहां पर बीस इक्कीस हज़ार कैंडिडेट लिए जाने थे, वहां पर मात्र चार पाँच पाँच हज़ार के आसपास कैंडिडेट लिए हैं। तो बहुत ही अजीबोगरीब तरीके से जो बोर्ड की तरफ से जो है पंद्रह गुना कैंडिडेट्स की एक लिस्ट जारी की गई है जिसमें पंद्रह गुना कैंडिडेट्स हैं भी नहीं। तो उसको लेकर के ये पिटीशन लगी थी, पंद्रह गुना को शामिल किया जाए, ये पिटीशन लगी थी। साथ ही जो कट ऑफ एक बराबर रख दी गई है सभी कैटेगरी की, उस कट ऑफ में भी थोड़ी सी कमी लाई जाए, क्योंकि अगर कैटेगरी वाइज कट ऑफ जो रिजर्व कैटेगरी है उनकी cut off general cut off से कम होनी चाहिए, ये मांग की गई थी। तो दोस्तों, इस मामले की जो सुनवाई है, हालांकि आज भी इस मामले में सुनवाई थी, लेकिन बोर्ड की तरफ से कोई संतुष्टि वाला कोई जवाब दाखिल नहीं किया गया है, जिसके चलते अब जो है कोर्ट में आपकी जो सुनवाई है वो पाँच फरवरी को है। पाँच फरवरी को आपकी फाइनल सुनवाई इस पे है। अगर पाँच फरवरी तक बोर्ड की तरफ से जो पिटिशनर्स हैं उनके admit card जारी करने को लेकर के या पंद्रह गुना कैंडिडेट्स लेने को लेकर के कोई जवाब दाखिल नहीं किया जाता है तो कोर्ट की तरफ से जो है बोर्ड को निर्देश दिए जाएंगे कि आप इन सभी पिटिशनर्स के, जो भी पिटिशनर कोर्ट पहुंचे हैं उन सभी को mains exam में बैठने का मौका दें और उनके admit card जो हैं वो जारी किए जाएं। उसके बाद में जो ये आपका आ, मामला चल रहा है कोर्ट में वो तो आगे चलता रहेगा, लेकिन एक बार मेंस में बैठने के लिए इनके admit card जारी किए जाएं क्योंकि 11 फरवरी को ही एग्ज़ाम है। अगर किसी स्थिति में बोर्ड admit card नहीं जारी करता है तो बोर्ड आगे कोर्ट जो है आगे इस मामले को लेकर के ऑर्डर कर सकता है mains exam को पोस्टपोन करने को लेकर के। और अगर एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होता है तो आपके admit card निश्चित तौर पे जारी हो जाएंगे। जितने भी पिटिशनर्स हैं, या तो बोर्ड को पंद्रह गुना कैंडिडेट्स लेकर के कैटेगरी वाइज जो कट ऑफ है वो जारी करनी होगी पाँच फरवरी के ऑर्डर के बाद, और अगर एग्ज़ाम से पहले बोर्ड ऐसा करने में विफल रहता है तो सभी कैंडिडेट्स को जो है मेंस प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। तो ये आपकी कोर्ट केस से रिलेटेड अपडेट है। जो भी अभ्यर्थी हमारे माध्यम से याचिका में जुड़े हैं उन सब का जो डेटा है, जो उनका नाम है, वो पिटीशन में आप केस स्टेटस में जाके चेक कर सकते हैं। इंडिविजुअली भी आपको पिटीशन नंबर वगैरह भेज दिए गए हैं। जो नए कैंडिडेट्स और भी अभी जुड़ना चाहते हैं कि हमारा भी जो है याचिका में नाम जुड़ जाए कैसे भी करके, तो वो कैंडिडेट भी नीचे व्हाट्सएप का जो लिंक दिया है वहाँ पर जाकर के अपने डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं और इस याचिका में शामिल हो सकते हैं पाँच फरवरी से पहले पहले। उसके बाद में नाम मुश्किल है, आपका नाम ऐड नहीं हो पाएगा एक बार ऑर्डर हो गए तो, और पंद्रह गुना के लिए admit card जारी हो जाते हैं तो उसके बाद नाम शामिल नहीं होंगे, कोई याचिका नहीं लगेगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही आगे आने वाले अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। धन्यवाद।